हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? Welcome back to our channel. My name is Priya और आज हम स्टार्ट करेंगे batteries. सो, जब हमने Electrochemistry चैप्टर स्टार्ट करा था तो उस टाइम पर हमने कुछ एग्जाम्पल्स देखे थे, जैसे रिमोट सेल्स और जो हमारे पास कार batteries होती हैं। तो उसमें हमने देखा था कि ये जो batteries हैं इनके अंदर Electrochemistry एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, क्योंकि इन सारी ही batteries इन सेल्स के अंदर हमें क्या ऑब्जर्व होती है, इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शन। सो जब हमने Electrochemistry स्टार्ट करी थी तो हमने क्या स्टडी करा था उसके बारे में कि Electrochemistry तो हमारी केमिकल एनर्जी और इलेक्ट्रिकल एनर्जी का इंटर कन्वर्शन है, जिसमें एक बार केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है और फिर वापस इलेक्ट्रिकल एनर्जी केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है। सो batteries में हमारे पास यहाँ Electrochemistry कैसे फंक्शन कर रहा है? batteries को अगर आप सोचो, जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप टीवी रिमोट कंसिडर करते हो, टीवी रिमोट में क्या होता है, आप टीवी रिमोट को यूज़ करके टीवी के चैनल्स को चेंज कर सकते हो, बट अगर आपको उसे यूज़ करना है तो उसके अंदर आपको कुछ बैटरी डालनी पड़ती है जिसे आप सेल बोलते हो। सो उस सेल में क्या हो रहा होता है, उस सेल के अंदर कुछ ना कुछ केमिकल रिएक्शन हो रही होती है, जिस केमिकल रिएक्शन से कोई केमिकल एनर्जी प्रोड्यूस होगी और उस केमिकल एनर्जी से हमारे पास इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्जन होती है, जो हमारा यूज़ होता है उस टीवी के चैनल्स को चेंज करने के लिए। इसका मतलब है कि हमारे पास जो batteries हैं उनमें केमिकल रिएक्शंस जो होती हैं उनमें कहीं ना कहीं Electrochemistry तो पार्टिसिपेट कर रहा है और हम लोग हर जगह बैटरी से सराउंडेड है। अगर हम एसी रिमोट कंसिडर करेंगे, टीवी रिमोट कंसिडर करेंगे, अगर हम बच्चों के टॉयज़ को कंसिडर करेंगे, कार्स को कंसिडर करेंगे, हर जगह batteries है। तो batteries को पढ़ना तो इंपॉर्टेंट है। So let's begin with battery. So अगर आप किसी बैटरी को ऑब्जर्व करोगे तो बैटरी में क्या होता है, आप जब भी किसी सेल को देखते हो तो वो सेल की जो हमारे पास जो सिंपलेस्ट सेल है वो हमारे पास कुछ इस टाइप का सेल होता है, एक ऐसा सिलेंड्रिकल सा सेल होता है जिसमें एक जगह तो वहाँ पॉजिटिव लिखा होता है उस सेल के ऊपर और एक जगह नेगेटिव लिखा होता है। एक इस तरीके से नेगेटिव पॉजिटिव मेंशन होता है ना सेल के ऊपर। अगर आप सेल को ऑब्जर्व करोगे तो उसकी कवरिंग पर ना आपको पॉजिटिव नेगेटिव मेंशन मिलेगा। अब वो पॉजिटिव और नेगेटिव क्या है, एक उसका पॉजिटिव टर्मिनल होता है और दूसरा उसका नेगेटिव टर्मिनल होता है, और उसी तो हम एक्चुअल में ड्रॉ करते हैं। जब आप किसी बैटरी को ड्रॉ करते हो तो आप इस तरीके से ड्रॉ करते हो जिसमें आपके पास एक पॉजिटिव टर्मिनल होता है और एक नेगेटिव टर्मिनल होता है। सो बैटरी क्या है, बैटरी कुछ नहीं, या तो ये सेल एक सिंगल या फिर ऐसे आपको सीरीज में दो तीन सेल्स का कनेक्शन मिल सकता है। तो जब इस टाइप के आपको कहीं पर कनेक्शन ऑब्जर्व हो रहा होगा, ऐसे कनेक्शंस को आप बोलते हो कि हम यहाँ पर बैटरी यूज कर रहे हैं। So batteries in actual is nothing but a one or more cells connected in series.
अब अगर आप batteries को ऑब्जर्व करोगे तो batteries में क्या हो रहा होता है, केमिकल रिएक्शन से इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोड्यूस हो रही होती है, मतलब कन्वर्ट हो रही होती है, क्योंकि केमिकल रिएक्शन से पहले क्या होगा, केमिकल एनर्जी प्रोड्यूस होगी, उस केमिकल एनर्जी का कन्वर्जन होगा इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर, यानी हमारे पास ये फर्स्ट पार्ट ऑफ Electrochemistry हो रहा होता है। और ये हमारे कौन से सेल में होता है, गैल्वेनिक सेल के अंदर, विच मीन्स जो आपकी batteries होती हैं ये गैल्वेनिक सेल की तरह बिहेव करती हैं। सो, अगर हमें एक बैटरी को डिफाइन करना होगा तो किस तरीके से डिफाइन करेंगे हम? Batteries one or more cells connected in series, और ये क्या हमारा एक टाइप का गैल्वेनिक सेल है, a galvanic cell where the chemical energy of redox reaction is converted into electrical energy. यानी यहाँ पर हमें सबसे पहले तो ये पता लगा कि बैटरी में हमें क्या ऑब्जर्वेशन मिलती है, वहाँ हम सीरीज में एक या एक से ज़्यादा सेल्स की कनेक्शन को ऑब्जर्व करते हैं, प्लस बैटरी एक टाइप का हमारा गैल्वेनिक सेल है क्योंकि यहाँ पर केमिकल एनर्जी का इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्जन हो रहा होता है। ये तो हो गई हमारी बैटरी की डेफिनेशन। पर अगर आपको कोई भी बैटरी चूज करनी होती है, कोई भी सेल चूज करना होता है, तो आप सबसे पहले उसकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स ऑब्जर्व करते हो कि हमें एक सेल के अंदर ऐसी ऐसी कैरेक्टरिस्टिक्स चाहिए, उसी के बाद हम उस सेल को यूज करेंगे। अब ऐसी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स आप लोग ऑब्जर्व करोगे? आप लोग सोचोगे कि जो बैटरी हम यूज़ कर रहे हैं वो थोड़ी लाइट होनी चाहिए, लाइट वेट होनी चाहिए ताकि उसको कैरी करना ईजी हो, वो कॉम्पैक्ट होनी चाहिए, यानी इतने बड़े साइज़ की नहीं होनी चाहिए जिसको ट्रैवल करने में डिफिकल्टी हो रही है, एक जगह से दूसरी जगह पर लेके जाने में प्रॉब्लम आ रही हो, एक छोटी सी होनी चाहिए जिसको आप इजीली यूज़ कर सको। रिचार्जेबल होनी चाहिए कि अगर उसका जो हमारे पास यूज़ था वो ख़त्म हो गया, उसके अंदर से जो भी वोल्टेज प्रोड्यूस हो रही थी वो ख़त्म हो चुकी है, एनर्जी ख़त्म हो चुकी है, तो उसको आप रिचार्ज करके वापस से यूज़ कर सको, ऐसा आप सोचोगे। लास्ट लॉन्गर मतलब वो लंबी चले, आपको बार बार या तो उसको रिचार्ज ना करना पड़े या चेंज ना करना पड़े। और लेस एनवायरमेंट पोल्यूशन, कि वो पोल्यूशन भी क्रिएट ना करे, कि जब उसकी बैटरी खत्म हो गई तो वो रिसाइकिल हो जाए, वो पोल्यूशन क्रिएट ना करे। तो ये तो होगी कुछ जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक होती है voltage should not vary appreciably during use. आप ऐसी बैटरी कंसिडर करना चाहोगे ना जिसकी वोल्टेज जो है वो हमेशा जब तक उसे आप यूज़ करो वो सेम रहे। सेम रहने का क्या मतलब है? जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने एक सेल यूज़ करा अपनी रिमोट कंट्रोल कार में, अब उसमें क्या होता है, अगर आपके पास वो जो सेल आप यूज़ कर रहे हो वो धीरे धीरे यूज़ करने के साथ साथ अपनी वोल्टेज को चेंज करने लगे तो क्या होगा, एक बार तो कार स्पीड में चलेगी, फिर थोड़ी देर बाद वो स्लो चलने लगेगी, फिर वो और स्लो चलने लगेगी, उसकी स्पीड में चेंज आता रहेगा तो बच्चे को मज़ा ही नहीं आएगा। तो उस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए बोला जाता है कि जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है किसी भी बैटरी के लिए वो है कि उसकी वोल्टेज वेरी नहीं करनी चाहिए अनलेस एंड अनटिल वो कम्प्लीटली यूज़ ना हो जाए। हमारे पास लास्ट स्टेज में जाके हमें उसकी जो कार की स्पीड है वो स्लो होती दिखती है क्योंकि तब उसकी सारी की सारी वोल्टेज खत्म हो चुकी होती है। तो तब तक हम ये सोचते हैं कि जब तक ये सेल वर्क कर रहा है तब तक इसकी वोल्टेज एज सच रहनी चाहिए, ताकि जो हम कैपेसिटी यूज़ कर रहे हैं उस सेल के लिए, सॉरी जो सेल की कैपेसिटी है वो अपनी फुल कैपेसिटी से वर्क करे, ताकि हमें जो भी हम फंक्शंस परफॉर्म कर रहे हैं, जो भी हम यूज़ कर रहे हैं उस चीज़ के लिए, वो चेंज ना हो।
उसमें हमें एज सच कोई एरर या डिफिकल्टी क्रिएट ना हो। So this was all about the general introduction of battery. Now let's move on to types of battery. So जब आप टाइप्स ऑफ बैटरी की बात करोगे, आपको दो टाइप की batteries ऑब्जर्व होंगी, primary batteries and secondary batteries. Primary batteries वो बैटरी होती हैं जिनको आप सिर्फ एक बार यूज़ कर सकते हो। अगर उनकी वोल्टेज एक बार ख़त्म हो गई, उनका जो यूज़ है एक बार ख़त्म हो गया, वो दोबारा से आप उसको चार्ज करके यूज़ नहीं कर सकते हो। और उसका ऑपोजिट होता है सेकेंडरी बैटरी। सेकेंडरी बैटरी को आप बार बार चार्ज करके यूज़ कर सकते हो। सो अगर हम इनकी डेफिनेशंस को स्टडी करें तो प्राइमरी बैटरी क्या होगी? रिएक्शन अकर्स ओनली वंस, आपके उस सेल के अंदर सिर्फ एक बार ही रिएक्शन होगी and after use over a period of time, और एक बार जब उसको आपने कुछ टाइम के लिए यूज़ कर लिया, battery becomes dead and can not be reused again. आपकी बैटरी डेड हो जाती है और उसको आप दोबारा यूज़ नहीं कर सकते हो। जैसे for example dry cell and mercury cell. Dry cell आप कहाँ ऑब्जर्व करोगे? जो सिलेंडर के सेल्स, सिलेंडर टाइप सेल्स होते हैं ना, छोटे छोटे से, जिन्हें आप रिमोट्स में या क्लॉक्स में यूज़ करते हो। सो वहाँ पर आप ये ऑब्जर्व करोगे जो dry cell होता है एक बार खत्म होने के बाद दोबारा तो यूज़ नहीं होता। सिमिलरली हमारे पास एक और सेल होता है mercury cell. Mercury cell थोड़ा छोटा सेल होता है जो जैसे रिस्ट वॉचेज, हियरिंग एड्स उनमें यूज़ होता है। सिल्वर कलर का एक छोटा सा सेल होता है ना, वो भी आपका प्राइमरी बैटरी में इंक्लूडेड है। Now let's move on towards the secondary battery. Secondary battery में जैसे हमने अभी डिस्कस करा था कि इस बैटरी को आप रीयूज कर सकते हो आफ्टर चार्जिंग इट, और you can say recharging it. तो इसकी डेफिनेशन क्या होगी? A secondary cell after use can be charged. आप जो सेकेंडरी सेल यूज कर रहे हो वो यूज करने के बाद उसे आप रिचार्ज कर सकते हो by passing current through it in opposite direction. क्या होता है इसके अंदर, जिस डायरेक्शन में आपका एक बार करंट फ्लो कर रहा होता है तो वो क्या होता है कि आपकी जो बैटरी है वो वर्क कर रही है तो वो एक डायरेक्शन में करंट को फ्लो करेगी, अपने सेल्स, अपने सेल से, अपनी बैटरी में से उस करंट को बाहर निकालेगी ताकि उसका आप यूज़ कर सको। लेकिन अगर आपको उस बैटरी को रिचार्ज करना होगा तो वही करंट उसे देना पड़ेगा ताकि वो उस करंट को अपने अंदर स्टोर कर सके। सो करंट को आप ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव करवाना होगा। सो इस वजह से बोला हुआ है कि a secondary cell after use can be recharge by passing current through it in opposite direction so that it can be used again. और अगर हम इसके एग्जाम्पल्स देखें तो वो आता है हमारे पास lead storage battery and nickel cadmium cell. Lead storage battery आप लोग कार batteries में ऑब्जर्व कर सकते हो इसे, और जो आप अपने घर पर इन्वर्टर्स यूज करते हो ना तो वहां पर भी आप इसे ऑब्जर्व कर सकते हो। So let's begin our discussion with primary battery, जिसके अंदर हमारे पास सबसे पहले आता है dry cell. So dry cell को आप लेक्लांचे सेल भी बोलते हो, इसके साइंटिस्ट के नेम के बाद, हु इज जॉर्ज लेक्लांचे, जिन्होंने dry cell की डिस्कवरी करी थी और उसके बाद इसको लेक्लांचे सेल भी बोला जाता है। तो ये सेल और कुछ नहीं, सिलेंड्रिकल सेल होता है जो आप रिमोट्स में या वॉच क्लॉक्स के अंदर यूज़ करते हो, जो वॉल क्लॉक्स होती हैं आपकी उनमें यूज़ करते हो, तो वो वही आप dry cell यूज़ कर रहे हो। तो जो एक्चुअल में उसका जो इंटरनल स्ट्रक्चर होता है वो कुछ इस टाइप का होता है। अब इसमें क्या होता है, जब आप उस सेल को ऑब्जर्व करोगे तो बाहर से आपको एक मेटेलिक कोटिंग दिखती है। तो वो मेटेलिक कोटिंग किसकी होती है, वो जिंक की कोटिंग होती है जो एक्चुअल में एनोड की तरह एक्ट करता है।
अब उसके अंदर आप इसके अंदर कैथोड और इलेक्ट्रोलाइट को ऑब्जर्व करोगे। सो कैथोड आप देखोगे तो यहाँ बीच में ग्रेफाइट की रॉड होती है जो सराउंडेड होता है मैग्नीशियम ऑक्साइड प्लस कार्बन से, जो कि एक्ट करता है कैथोड की तरह। जिंक हमारा एनोड की तरह एक्ट करता है और ये जो बीच में हमारे पास स्पेस है कैथोड और एनोड के बीच में, वहाँ पर आपके पास इलेक्ट्रोलाइट होता है। क्योंकि अगर आपको Electrochemistry का फंक्शन ऑब्जर्व करना है, Electrochemistry ऑब्जर्व करनी है किसी सेल के अंदर, तो उसकी हमें कंडीशंस रिक्वायरमेंट क्या क्या है, एनोड, कैथोड एंड इलेक्ट्रोलाइट। हमारे पास मेजर तो यही कंडीशंस हैं। एनोड हमें पता लग गया, कैथोड हमें पता लग गया। अब ये जो बीच में स्पेस है यहाँ होगा आपका इलेक्ट्रोलाइट, जो एक्चुअल में एक पेस्ट है अमोनियम क्लोराइड और जिंक क्लोराइड का। सो, यहाँ पर हम जब एनोड और कैथोड की रिएक्शंस को ऑब्जर्व करते हैं तो आप सबके माइंड में कंफ्यूजन क्रिएट हो रही होगी कि मैम एनोड पर तो हमें सिंगल एलिमेंट ऑब्जर्व हो रहा है, बट जब हम कैथोड को ऑब्जर्व कर रहे हैं और जो इलेक्ट्रोलाइट्स को हम ऑब्जर्व कर रहे हैं यहाँ पर हमें एक से ज़्यादा एलिमेंट्स ऑब्जर्व हो रहे हैं, तो अब यहाँ पर रिएक्शंस किस टाइप से होंगी। अब यहाँ थोड़ी सी रिएक्शंस कॉम्प्लेक्स होती हैं, बट हमें उन रिएक्शंस को ज़्यादा डीपली अंडरस्टैंड नहीं करना, हमें बस इतना पता होना चाहिए कि एनोड पर क्या हो रहा है और कैथोड पर क्या हो रहा है, जिससे हमारा जो dry cell है वो फंक्शन कर रहा है। तो आपको बस एनोड और कैथोड की रिएक्शन पता होनी चाहिए, इतना पता होना चाहिए कि एनोड पर ऑक्सीडेशन होगी, कैथोड पर रिडक्शन होगी। सो आपके पास एनोड पर आपको लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑब्जर्व होगा और कैथोड पर गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ऑब्जर्व होगा। सो, आपको एनोड पर ऑक्सीडेशन ऑब्जर्व हो रही है जिंक की, जिसमें जो जिंक है वो जिंक टू पॉजिटिव में कन्वर्ट हो रहा है बाय लूजिंग टू इलेक्ट्रॉन्स, और कैथोड पर आपको रिडक्शन ऑब्जर्व होगी जहां पर मैंगनीज ऑक्साइड में आपको मैंगनीज की रिडक्शन मिलेगी। यहाँ अगर आप मैंगनीज की ऑक्सीडेशन स्टेट देखोगे, मैंगनीज को अगर आप यहाँ एक्स कंसिडर कर लो, ऑक्सीजन की क्या होती है ऑक्सीडेशन स्टेट, एक ऑक्सीजन की माइनस टू, यहाँ टोटल ऑक्सीजन कितने हैं टू। तो जब भी हमें किसी एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड आउट करनी होती है तो हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, x plus two into minus two, क्योंकि दो ऑक्सीजन एलिमेंट्स हैं, टोटल चार्ज क्या है इसके ऊपर जीरो, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आती है प्लस फोर। तो यहाँ जो मैंगनीज है इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस फोर, तो ये मैंगनीज आपका रिड्यूस हो रहा है, प्लस फोर से ये कन्वर्ट हो रहा है प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट के अंडर। जैसे हमने यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड आउट करी, आप यहाँ पर भी फाइंड आउट कर सकते हो। सो यहाँ हमें ऑक्सीडेशन दिख रही है, यहाँ रिडक्शन ऑब्जर्व हो रही है, मैंगनीज ऑक्साइड जो है वो रिड्यूस हो रहा है मैंगनीज थ्री पॉजिटिव स्टेट के अंदर। अब यहाँ अगर आप रिएक्शन में देखोगे तो यहाँ जिंक आयंस मिल रहे हैं और यहाँ अमोनिया मिल रहा है, जो कंबाइन होके आपके पास यहाँ जिंक अमोनिया का एक कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन कर रहे हैं। अब ये रिएक्शंस कैसे हो रही हैं, क्यों हो रही हैं, उस चीज़ का आपको ध्यान नहीं देना, क्योंकि इतनी deep understanding at this stage of time आपको रिक्वायरमेंट नहीं है। आपको बस अपनी ये रिएक्शंस ध्यान रखनी है कि एनोड पर तो हमें पता है ऑक्सीडेशन है और एक ही एलिमेंट है, तो आप फटाफट कर दोगे। आपको बस ये कैथोड की रिएक्शन को ध्यान रखना है और फिर इनके रिजल्ट्स आप ऑब्जर्व कर ही पा रहे हो, जिनको कंबाइन करके आपको एक कॉम्प्लेक्स की फॉर्मेशन करनी है।
यहाँ से हमारे पास ये जो रिएक्शन हो रही है इनसे केमिकल एनर्जी प्रोड्यूस होती है, जिस केमिकल एनर्जी को आप यूज़ कर सकते हो to convert it into electrical energy, जिसको आप फर्दर अपने सारे के सारे फंक्शंस परफॉर्म करने के लिए यूज़ करोगे। सो ये था आपका dry cell का फंक्शन। अब यहाँ पर आपके पास हमने फर्स्ट करेक्ट टाइम करेक्टरिस्टिक्स में क्या ऑब्जर्वेशन देखी थी जब हमने बिल्कुल स्टार्ट करा था बैटरी को, कि हमें एक प्रॉपर सप्लाई चाहिए वोल्टेज की जो कि हमारी चेंज ना हो। तो यहाँ पर भी हमें इसका आइडिया होना चाहिए कि जो ड्राई सेल्स होते हैं वो कितने अमाउंट ऑफ पोटेंशियल या वोल्टेज आपको जनरेट करके देते हैं। तो जब हम इसका सेल पोटेंशियल नोट करते हैं तो आप यहाँ पर 1.5 वोल्ट का सेल पोटेंशियल ऑब्जर्व करोगे सारे के सारे ड्राई सेल्स के लिए। आप ये सेल पोटेंशियल उस dry cell की कवरिंग पर भी स्टडी कर सकते हो, आपको वहाँ पर ऑब्जर्व यानी लिखा हुआ मिलेगा कि ये जो सेल है वो 1.5 सेल पोटेंशियल जनरेट करेगा। So this is all about your dry cell. Now let's move on towards the mercury cell. अब mercury cell में आपको कैसी ऑब्जर्वेशन मिलती है? Mercury cell वो छोटा सा सिल्वर कलर का सेल होता है जो आप रिस्ट वॉचेस या हियरिंग एड्स में यूज़ करते हुए ऑब्जर्व करोगे। रिस्ट वॉचेस तो आपने बहुत कॉमनली ऑब्जर्व करे होंगे कि उसके अंदर जब आप उसे ठीक कराने जाते हो तो जो ओपन करते हैं तो उसमें छोटा सा सेल आता है, या फिर अगर कई बार आपके रिस्ट वॉच वर्क नहीं कर रही होती तो सेल चेंज करवाते हो तो आपके पास वो छोटा सा एक सिल्वर कलर का सेल डलता है, तो वो सेल हमारा होता है mercury cell. अब इसमें क्या होता है, हमारे पास एक सिल्वर कलर का कॉइन टाइप होता है वो सेल, तो उसमें क्या होता है हमारे पास एक सेल कैन होती है जो ओवरऑल सिल्वर कलर की होती है, वो सेल कैन बोला जाता है, जिसमें ऊपर की साइड आप ऑब्जर्व करोगे थोड़ा सा ना आपको यहाँ पर बल्ज सा मिलेगा, ऐसे ऊपर उठा हुआ सा मिलता है आपको वो सेल, उसे बोला जाता है एनोड कैप, जो क्या करता है एनोड को स्टोर करके रखता है, जिसमें एनोड है आपके पास क्या, जिंक मरकरी अमलगम। आपका जो जिंक है वो अमलगलेटेड फॉर्म में एग्जिस्ट करता है वहां पर। अब यहाँ पर ये जो आपके पास जिंक मरकरी अमलगम है, इसका क्या मतलब है? अमलगम का मतलब होता है कि आपने किसी मेटल में मरकरी का एडिशन कर दिया। एक तरीके से आप कह सकते हो कि आपने जो प्योर फॉर्म ऑफ मेटल था उसके अंदर थोड़ा सा मरकरी ऐड कर दिया, डोपिंग कर दी मरकरी की, यानी उसके अंदर एडिशन कर दी मरकरी की, जिससे आपके पास एक एलॉय की फॉर्मेशन होती है जिसे हम बोलते हैं जिंक मरकरी अमलगम। फिर ये जो आपका एनोड है ये कैथोड से किस तरीके से सेपरेटेड होता है, एक सेपरेटर की हेल्प से। तो यहाँ पर जो आपका कैथोड है वो होता है आपका मरकरी ऑक्साइड और कार्बन का पेस्ट, और यहाँ पर बीच में आपको कुछ स्पेस ऑब्जर्व हो रही होती है, यहाँ पर आपको ऑब्जर्व होगा गैस्केट जिसके अंदर आपको अपना इलेक्ट्रोलाइट दिखेगा, और इलेक्ट्रोलाइट और कुछ नहीं आपके KOH और ZnO यानी कि पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और जिंक ऑक्साइड का आपको पेस्ट ऑब्जर्व होगा। तो ये हो गई आपके पास जो मेजर रिक्वायरमेंट्स थी कि हमें एनोड पता लग गया, कैथोड पता लग गया और इलेक्ट्रोलाइट पता लग गया। अब हमें यहाँ पर रिएक्शन देखनी है कि किस तरीके से हमारे ये सेल फंक्शन करता है, हमें एनोड पर क्या ऑब्जर्व होगी और कैथोड पर किस टाइप की रिएक्शन ऑब्जर्व होगी। तो यहाँ पर फिर अगेन आपको डीप स्टडी नहीं करनी, सिर्फ और सिर्फ ये ध्यान रखना है कि आपके पास यहाँ पर कौन सी कौन सी रिएक्शंस हो रही हैं।
सो, यहाँ एनोड पर आपको क्या रिएक्शन मिलेगी, जो आपका अमलगलेटेड जिंक है वो कन्वर्ट होता है जिंक ऑक्साइड के अंदर बाय लूजिंग टू इलेक्ट्रॉन्स। तो यहाँ आपको इसकी ऑक्सीडेशन ऑब्जर्व हो रही है और यहाँ कैथोड में आपको मरकरी ऑक्साइड की रिडक्शन ऑब्जर्व हो रही है जो कि कन्वर्ट हो रहा है मरकरी के अंदर। तो ये जो हमारे पास एनोड और कैथोड की रिएक्शन है, इनसे हमारे पास एक ओवरऑल रिएक्शन आती है। और ये जो आपके पास रिएक्शन हो रही है, इस रिएक्शन से कुछ ना कुछ केमिकल एनर्जी रिलीज होती है जो कन्वर्ट होती है इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर। वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी आपका कुछ ना कुछ सेल पोटेंशियल प्रोड्यूस करेगी और mercury cell का जो सेल पोटेंशियल होता है वो होता है हमारे पास 1.35 वोल्ट्स। ये है इसका सेल पोटेंशियल। dry cell में हमने देखा था कि 1.5 वोल्ट्स था और यहाँ पर हमारे पास है 1.35 वोल्ट्स। ये जो सेल पोटेंशियल है ये आप यूज कर सकते हो अपने वेरियस फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए। अब आप सबके माइंड में एक कंफ्यूजन तो क्रिएट हो रही होगी कि मैम आपने ये बोला कि यहाँ वोल्टेज वेरी नहीं करती, बट उसका कोई ना कोई तो रीज़न होगा। ठीक है, हमें ये समझ आ गया कि अगर हमें कोई सेल प्रॉपर फंक्शनिंग में ऑब्जर्व करना है तो उसकी वोल्टेज वेरी नहीं करनी चाहिए, ये पहली कंडीशन होनी चाहिए थी और सेल्स को फॉर्म करते टाइम पर इस कंडीशन को ध्यान में रख के उन्हें फॉर्म कराए। बट उसका कुछ ना कुछ रीज़न होगा, कुछ ना कुछ तो ऐसा हमें हमारे पास स्पेसिफिक रीज़न आएगा कि अगर हम ये चीज़ करेंगे उस सेल के अंदर तो हमें उसके अंदर वोल्टेज वेरी होती हुई ऑब्जर्व नहीं होगी। बिल्कुल करेक्ट है उसका रीज़न। देखो, अगर आप कहीं पर भी इन दोनों सेल्स में ऑब्जर्व करोगे तो मैंने हर जगह यहाँ पर क्या आपको ऑब्जर्व मिल ऑब्जर्वेशन दिख रही है, हर जगह यहाँ पर आपको बताया कि हम पेस्ट यूज़ कर रहे हैं इलेक्ट्रोलाइट का, हम कहीं पर भी उसका एक्वस सोल्यूशन यूज़ नहीं कर रहे हैं। पेस्ट यूज़ क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमारे पास यहाँ हम आयंस की इन्वॉल्वमेंट नहीं देखते, हम यहाँ पर पेस्ट में यूज़ कर रहे हैं जिसमें हमारे पास आयंस की फॉर्मेशन नहीं होती है। क्योंकि आयंस के केस में क्या होता है कि आयंस की वजह से कॉन्सेंट्रेशन में आपको वेरिएशन मिल सकती है और अगर आपको कॉन्सेंट्रेशन में वेरिएशन मिली इलेक्ट्रोलाइट के तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ आपको सेल पोटेंशियल में भी वेरिएशन मिलेगी। सो उस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए हम आयंस को यूज़ नहीं करेंगे और अगर हमें आयंस यूज़ नहीं करने तो हमें इलेक्ट्रोलाइट तो यूज़ करना ही है, तो उसे हम पेस्ट फॉर्म में यूज़ करेंगे। इस वजह से आपको दोनों ही dry cell और mercury cell, इन दोनों में वेरिएशन ऑब्जर्व नहीं होती। This was your primary cell. Now let's move on towards the secondary batteries or secondary cell, and the first example in it is lead storage batteries. So lead storage batteries आपकी बड़ी-बड़ी batteries होती हैं जो आप ऑब्जर्व करोगे, जैसे इन्वर्टर हो गए, अपने घर में जो इन्वर्टर्स हैं आपके, आप वहाँ ऑब्जर्व करोगे कि बड़ी सी बैटरी नहीं रखी होती जिसमें बहुत सारे सेल्स दिख रहे होते हैं आपको, तो वो और कुछ नहीं आपकी lead storage battery है, जिसमें आपको यहाँ पर स्क्रीन पर उसका डायग्राम विजिबल होगा। उसमें आपको क्या ऑब्जर्वेशन मिल रही है कि एक पॉइंट पर आपको एनोड दिखा मिल रहा है, जो एनोड आपका क्या है, एनोड एक्चुअल में आपका लेड है। और जब आप कैथोड को ऑब्जर्व करोगे तो कैथोड क्या है आपका, कैथोड आपका पैक्ड लेड्स है, मतलब बहुत सारे लेड हैं और साथ में उनके अंदर है लेड ऑक्साइड, यानी यहाँ पर आपको लेड और लेड ऑक्साइड का जो कॉम्बिनेशन है उसे आप कैथोड की तरह कंसिडर करोगे और जो अकेला लेड है उसे आप एनोड की तरह कंसिडर करोगे। और यहाँ इलेक्ट्रोलाइट क्या होगा? इलेक्ट्रोलाइट है आपके पास सल्फ्यूरिक एसिड का सोल्यूशन। सो हमें यहाँ पर क्या ऑब्जर्वेशन मिल रही है हमारी lead storage battery में? सबसे पहले तो हमें दो टाइप की लेड प्लेट्स दिखती हैं। एक प्लेट होती है जिसमें सिर्फ लेड होता है, उसे आप एनोड की तरह कंसिडर करते हो। एक प्लेट होती है जिसमें लेड के साथ साथ लेड ऑक्साइड होता है, तो उसमें आप उसे कैथोड की तरह कंसिडर करते हो। और आपके पास एक सोल्यूशन होता है इलेक्ट्रोलाइट का, जो है आपके पास 38% सल्फ्यूरिक एसिड सोल्यूशन। सो जब हम यहाँ पर अब lead storage battery की फंक्शनिंग के बारे में जानेंगे तो हमें पता है कि lead storage battery को हम रिचार्ज कर सकते हैं, यानी एक बार इसमें क्या होगा, आपका केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होगा जिसको आप यूज़ करोगे, और फिर आपके पास क्या होगा, आप उस इलेक्ट्रिकल एनर्जी से वापस इसके अंदर स्टोरेज करोगे, यानी केमिकल एनर्जी के फॉर्म में उसे स्टोर करोगे जिसे आप अगेन यूज़ कर सको, यानी रिचार्ज करोगे। तो जब पहले आप इसमें केमिकल एनर्जी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्जन करोगे तो वो किस टाइप का सेल होगा, गैल्वेनिक सेल। और फिर सेकेंड टाइम जब उसे रिचार्ज कर रहे होगे, जिसमें आप उसकी इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी की फॉर्म में स्टोर करोगे, तो वो क्या होगा, उस पर वो आपका बिहेव करेगा इलेक्ट्रोलिटिक सेल की तरह, क्योंकि वहां पर क्या हो रही है, ऑपोजिट रिएक्शन हो रही है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपके घर पर जो इन्वर्टर होता है उसमें क्या होता है, जब लाइट आती है तो आपके घर में लाइट्स चल रही होती हैं, जब लाइट आ रही होती है ना तब आपके पास जो इलेक्ट्रिसिटी है ना वो आपके घर में तो आती है, प्लस साथ में वो इन्वर्टर में भी आती है। उसमें क्या होता है, जो इलेक्ट्रिसिटी बाहर से सप्लाई आती है वो इन्वर्टर के अंदर स्टोर हो रही होती है केमिकल एनर्जी की फॉर्म में, जिसे आप फर्दर बाद में यूज़ कर सकते हो जब आपके घर में लाइट नहीं होती, क्योंकि अगर लाइट नहीं होगी तो लाइट का कनेक्शन कट जाएगा। बट वो जो कनेक्शन है उसे मेंटेन कौन करके रखता है, इन्वर्टर। वो उस टाइम क्या करता है, जो उसने अपनी केमिकल एनर्जी स्टोर करी थी वो अब उसे कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर, जिसे आप यूज़ कर सकते हो अपने अप्लायंसेस को फंक्शन करने के लिए। सो, इस तरीके से हमें दोनों टाइप के सेल्स ऑब्जर्व होते हैं किसी भी secondary battery के अंदर, गैल्वेनिक सेल भी और इलेक्ट्रोलिटिक सेल भी, क्योंकि गैल्वेनिक सेल में केमिकल एनर्जी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्जन हो रहा होता है और इलेक्ट्रोलिटिक सेल में आपके पास इलेक्ट्रिकल एनर्जी से केमिकल एनर्जी में कन्वर्जन हो रहा होता है। सो, जब हम इसकी फंक्शनिंग को ऑब्जर्व करेंगे तो हमें अगेन एनोड और कैथोड पर रिएक्शंस को ऑब्जर्व करना होगा। So during discharging of battery, जब आपकी जो बैटरी है वो गैल्वेनिक सेल की तरह बिहेव करेगी, जिसमें आपकी जो केमिकल एनर्जी है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होगी, तो आपको एनोड पर और कैथोड पर कुछ इस टाइप की रिएक्शंस मिलेंगी, जहां पर आपके एनोड पर आप जो लेड है जब वो इलेक्ट्रोलाइट के साथ कंबाइन करेगा तो वो आपका लेड सल्फेट फॉर्म करेगा, और जो कैथोड है वो जो लेड ऑक्साइड था हमारे पास कैथोड में, वो जब अपने इलेक्ट्रोलाइट के साथ कंबाइन करेगा रिड्यूस होकर, वो अगेन लेड सल्फेट की और वाटर की फॉर्मेशन करेगा।
सो, यहाँ से हमें हमारी ओवरऑल रिएक्शन क्या ऑब्जर्व होगी, lead when combined with lead oxide plus H two S O four it form lead sulphate and water. अब यहाँ पर अगर आप ऑब्जर्व करो तो यहाँ जो हम रिएक्शंस देख रहे हैं, इन रिएक्शंस के अंदर हम चार आयंस को यूज़ कर रहे हैं जो है हमारे सल्फेट आयंस और हाइड्रोजन आयंस। अब ये आयंस आपके आए कहाँ से? आपके पास इलेक्ट्रोलाइट था H two S O four, जिसे आप यूज़ कर रहे हो इन एनोड और कैथोड की रिएक्शंस में। तो आपके पास एक स्टेज आएगी जब आपका वो इलेक्ट्रोलाइट पूरा का पूरा खत्म हो जाएगा, तो उस टाइम पर आपके पास जो केमिकल एनर्जी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्जन था वो रुक जाएगा। अब इसे क्या करना पड़ेगा आपको, वापस से इसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट की जनरेशन करनी पड़ेगी, यानी एक तरीके से आपको इस बैटरी को रिचार्ज करना पड़ेगा, चार्ज करना पड़ेगा। और उस टाइम पर आपको क्या होगा, एक ऑपोजिट रिएक्शन ऑब्जर्व होगी, क्योंकि यहाँ पर जो आपको ओवरऑल रिएक्शन मिल रही है इसमें आपका जो H two S O four electrolyte है वो यूज हो रहा है। लेकिन अगर आप इसको चार्ज करोगे तो हमने चार्जिंग में क्या ऑब्जर्व करा था कि हमें रिवर्स रिएक्शन करनी होती है, क्योंकि हम यहाँ पर ऑपोजिट फ्लो ऑफ करंट करवाते हैं। तो आपको ये रिएक्शन जो है वो ऑपोजिट यानी रिवर्स दिखेगी, जिसमें आपका जो लेड सल्फेट है ये वाटर के साथ कंबाइन करके आपको इलेक्ट्रोलाइट की फॉर्मेशन देगा, जिस इलेक्ट्रोलाइट को हम फर्दर यूज कर सकते हैं हमारी डिस्चार्जिंग के टाइम पे। सो डिस्चार्जिंग के टाइम पे गैल्वेनिक सेल की तरह बिहेव करता है, जिसमें हम कुछ इस टाइप की रिएक्शंस ऑब्जर्व करते हैं। और चार्जिंग के टाइम पर ये इलेक्ट्रोलाइटिक सेल की तरह बिहेव करेगा, जिसमें आपको यहाँ की ये जो रिएक्शंस हो रही हैं इनकी ऑपोजिट रिएक्शंस देखने को मिलेंगी। So this was all about the lead storage battery. Now let's move on to nickel cadmium cell. अब निकल कैडमियम सेल के ना आपको वर्किंग या उसकी जो स्ट्रक्चर है वो इतना ऑब्जर्व यानी स्टडी करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि आपके सिलेबस में वो इतना पार्टिसिपेट नहीं कर रहा। आपको बस ये ध्यान रखना है कि जो निकल कैडमियम सेल है उसकी लाइफ lead storage battery से थोड़ी लंबी होती है, थोड़ी ज़्यादा होती है, वो ज़्यादा अच्छे तरीके से परफॉर्मेंस शो करता है। अगर उसकी बैटरी लाइफ ज़्यादा होगी lead storage battery के कंपैरिजन में तो उसको जो हमारे पास कॉस्ट है वो भी ज़्यादा होगी, ऑब्वियस सी बात है। तो इस वजह से जो निकल कैडमियम बैटरी है वो एक्सपेंसिव होती है as compare to lead storage battery. तो आपको उसकी वर्किंग या फिर उसका जो स्ट्रक्चर है, इंस्ट्रूमेंटेशन है, वो सब ध्यान में रखने की ज़रूरत नहीं है। आपको बस उसकी ओवरऑल रिएक्शन ध्यान रखनी है, जिसमें आपको कुछ इस टाइप की रिएक्शन ऑब्जर्व हो रही होगी, जिसमें आपका जो कैडमियम है वो निकल हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट करके कैडमियम ऑक्साइड, निकल हाइड्रोक्साइड और वाटर की फॉर्मेशन कर रहा है। सो यहाँ से हमारे पास जो केमिकल एनर्जी है उससे इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोड्यूस होगी, जिसको आप यूज़ करोगे अपने फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए। और वही बात अगर चार्ज करोगे तो रिवर्स हो रही होगी यहाँ पर रिएक्शन। तो बस आपको यहाँ कोई ध्यान नहीं रखना कि यहाँ एनोड क्या है, कैथोड क्या है, इलेक्ट्रोलाइट क्या है, कुछ ध्यान रखने की जरूरत नहीं है। बस ये ओवरऑल रिएक्शन आपको ध्यान में रखनी है। So this was all about your today's lecture, जिसमें हमने डिफरेंट टाइप्स ऑफ batteries के बारे में स्टडी करा। अब हम अगले लेक्चर में फ्यूल सेल्स के बारे में स्टडी करेंगे। सो आई होप आपको आज का लेक्चर समझ आ गया होगा। So if you like the video then do like and share the video and also subscribe to our channel. Thank you.